teaser review करेंगे Bell Bottom. Akshay Kumar starring ये फिल्म बहुत कम समय के अंदर बनकर तैयार हुई है। इस फिल्म के बारे में खास बात यह थी कि कोरोना काल के दौरान शूटिंग शुरू होने वाली और शूटिंग खत्म करने वाली ये पहली फिल्म है। कमाल की बात तो यह है कि 30 सितंबर को फिल्म की शूटिंग कंप्लीट कर लेने के बाद पांच दिन के अंदर इसका टीजर रिलीज किए जाने से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि फिल्म के पोस्ट प्रोडक्शन का काम कितनी तेजी से चल रहा है। टीजर की ओपनिंग होती है Akshay Kumar से, जहां उनके बेल बॉटम पैंट पर फोकस किया जाता है। फिल्म के नाम को इस प्रकार से जस्टिफाई किए जाने को आप एक अच्छा क्रिएटिव वर्क कह सकते हैं। हालांकि ये बात तो सभी जानते होंगे कि बेल बॉटम क्या होता है, बट स्टिल जो नहीं जानते उन्हें बता दें कि सेवेंटीज और एटीज के दशक में इस खास तरह के बने पैंट्स पहनने का फैशन था। ये पैंट घुटनों से नीचे तक फिटिंग और फिर नीचे तक एकदम लूज होते थे। फिल्म का नाम बेल बॉटम रखे जाने का रीजन केवल इतना हो सकता है कि ये फिल्म सेवेंटीज और एटीज में बेस्ड है। Akshay Kumar से शुरू हुआ ये टीजर Akshay Kumar पर ही खत्म हो जाता है। यानी फिल्म में तीन तीन एक्ट्रेसेस वानी कपूर, लारा दत्ता और हुमा कुरैशी के होने के बाद भी पूरे टीजर में केवल Akshay Kumar का नजर आना इस ओर भी इशारा कर रहा है कि बाकी सभी एक्ट्रेसेस का स्क्रीन स्पेस कितना सीमित होगा इस फिल्म में। स्टाइलिश लुक और बेहतरीन पर्सनैलिटी की बात हो तो शायद Akshay Kumar के सामने कोई न टिक पाए। टीजर में बेल बॉटम पैंट पहने, चश्मा लगाए और हाथ में सूटकेस लिए स्लो मोशन में उनकी एंट्री ये बात साफ तौर पर जाहिर करती है कि ये एक बेहतरीन मसाला फिल्म हो सकती है। इस टीजर का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है इसका बैकग्राउंड म्यूजिक, जो एक बार को आपको कबीर सिंह के बैकग्राउंड म्यूजिक की याद दिलाने लगती है। Akshay Kumar के सीन्स पर यह बैकग्राउंड म्यूजिक जबरदस्त सपोर्ट करती है। हालांकि मुझे ऐसा फील हो रहा है कि टीजर में दिखाए गए शॉट्स केवल टीजर बनाने के लिए ही शूट किए गए हैं। असल फिल्म में शायद ये सीन्स देखने को ना मिले, क्योंकि अभी 30 सितंबर को ही इसकी शूटिंग खत्म हुई है और उन फुटेजेस में से पांच दिन के अंदर ही टीजर बना लेना कोई आसान काम नहीं है। इन केस अगर ये कर भी लिया गया हो तो ओरिजिनल बेल बॉटम की जो कहानी है उसमें Akshay Kumar का इस तरह का कोई सीन होना डाउटफुल है। हाँ, शोबाजी के लिए कोई ऐसा सीन बनाया गया हो तो अलग बात है, या फिर साउथ वाली बेल बॉटम और इसके Hindi वर्जन के प्लॉट में कुछ चेंजेस हुए हों तो हो सकता है कि इस तरह का सीन फिल्म का हिस्सा हो। खैर, टीजर इंटरेस्टिंग तो जरूर लग रहा है। बेल बॉटम फिल्म 2019 में release Kannada film bell bottom का ही रीमेक वर्जन है, जिसमें ऋषभ शेट्टी और हरिप्रिया ने काम किया था। ये एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी।
2019 में इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे अच्छी कमाई की थी। ओरिजिनल Bell Bottom की बात करें तो वो एक ऐसे कांस्टेबल की कहानी थी जो एक्चुअली में जासूस बनना चाहता था, लेकिन पिता के दबाव में आकर उसे पुलिस में भर्ती होना पड़ा, जहां वो एक मर्डर केस को सॉल्व करने में कामयाब रहता है। इसके बाद वो शहर में पॉपुलर हो जाता है। इसी के कुछ दिन बाद उसके पास एक रॉबरी का केस आता है और इसी केस को सुलझाने की कहानी है Bell Bottom. लेकिन शायद Akshay Kumar के Hindi वर्जन में, क्योंकि इसे एक स्पाई थ्रिलर फिल्म बताया जा रहा है, तो हो सकता है कहानी में कुछ चेंजेस किए गए हों। अब देखने वाली बात होगी कि जो फिल्म कर्नाटका में इतनी पॉपुलर हुई है, अगर उसी कहानी को Akshay Kumar के साथ नेशनल लेवल यानी पूरी इंडिया यानी पू, पूरी इंडियन ऑडियंस के लिए बनाई जाएगी तो इसका क्या रिस्पॉन्स आता है। इंतजार कीजिए फिल्म के ट्रेलर रिलीज होने का, ताकि फिल्म की असली रिलीज डेट पता चल सके। Have a nice day.